नमस्कार दोस्तों, आज आप लोगों को syncom formulation लिमिटेड में एक गिरावट देखने के लिए मिल रही है। इस गिरावट के पीछे का कारण मिल चुका है दोस्तों, और मिला क्या है मैं पहले से ही बताया हूँ इस कारण को। आप लोग हो सकता है कि वो वीडियो ना देखे हो, ठीक है ना, क्योंकि इसमें मैं कल ही बता दिया था। यहाँ पे अगर आप लोग आके देखोगे एनएसई की वेबसाइट पे, तो शेयर अगर आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये आपको दिखेगा कि ये जो है किसी सर्विलांस पे चढ़ चुका है, और वो सर्विलांस है यहाँ पे short term S M stage one, साढ़े चार परसेंट की गिरावट आज देखने के लिए मिल रही है और वॉल्यूम भी बढ़िया सा ट्रेड हुआ है। कुछ लार्ज डील भी इसमें हुई है और चार्ट पे क्या बिहेवियर इसका बन रहा है उसके बारे में भी इस स्टॉक में बात करेंगे, इस वीडियो में बात करेंगे इस स्टॉक के बारे में। देखिए ये शॉर्ट टर्म एसएम का लिस्ट आपको स्टेज वन दिख रहा है, दिख रहा है ना कि नहीं दिख रहा है? तो ये शॉर्ट टर्म के एसएम के लिस्ट में कल गया था और ये आज से एक्टिव है, मतलब 27 तारीख कल जो है शाम को इसका अपडेट आया था। और अपने में सुपर स्टॉक एडवाइजर, नाम सुनिए, सुपर स्टॉक एडवाइजर चैनल पे प्रतिदिन मैं एसएम के लिस्ट की वीडियो बनाता हूँ। उस पर अगर आप जाके देखोगे तो रात को मैं 8 बजे के आसपास वीडियो बनाया हूँ, उसमें मैं इसको कवर किया था कि एसएम की लिस्ट में ये भी शामिल हो चुका है, क्योंकि उसमें मैं पूरी लिस्ट बताता हूँ। यहाँ पे एक पर्टिकुलर वीडियो आ रही है किसी स्टॉक के ऊपर जिसका नाम है syncom formulation. तो इसकी मैं आगे भी अपडेट देता रहूँगा, एसएम से कब बाहर आएगा, कब अंदर गया है, क्या होगा, कैसे होगा। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एक बात आप लोगों को मैं और याद दिला दूँ, ये बहुत पहले गया था 2024 में जनवरी के आसपास ये जो है एसएम के लिस्ट में गया था। यहाँ पे देखिए इस तरह से थंबनेल में बनाता था, ठीक है ना, तो उस समय भी मैं इसको कवर करता था। उसके पहले देखिए दिसंबर 2023 में भी ये एसएम की लिस्ट में था। तो वो अब वो डाटा हम लोग यहाँ पे भी देख सकते हो कि कब कब ये गया था और कब कब बाहर आया है। 2021 की बात करेंगे तो 2021 में एक बार लॉन्ग टर्म में भी गया था और एक बार जो है शॉर्ट टर्म में भी गया था, इसके छोड़ के देखिए ये तो इस बार गया है शॉर्ट टर्म के स्टेज वन में 27 अगस्त 2024, मतलब कल गया है, आज से एक्टिव हो जाएगा और अभी तक एक्टिव है। इसको हम लोग पहली लाइन को छोड़ देते हैं। उसके पहले 2024 देखेंगे तो देखिए सबसे पहले ये 2024 में कब कब गया है, तो एक बार ये 28 दिसंबर 2023 को गया था, मतलब दिसंबर के एकदम लास्ट में शॉर्ट टर्म के एसएम के स्टेज वन में गया था। और 5 जनवरी, जनवरी में 5 तारीख को ये बाहर आ गया। दूसरी बार फिर से गया शॉर्ट टर्म के एसएम के स्टेज वन में ही गया 9 जनवरी 2024 को। अब डेट मिलाइएगा, 5 जनवरी को बाहर आ रहा है और 9 जनवरी को फिर से अंदर जा रहा है, और फिर 10 जनवरी को ये जो है स्टेज वन से बाहर आ रहा है। समझिए शॉर्ट टर्म के इस लिस्ट में जो है नौ अगस्त नौ जनवरी को गया और दस जनवरी को ही इस स्टेज से बाहर करके दस जनवरी को ही इसको जो है लॉन्ग टर्म में डाल दिया जाता है। मतलब शॉर्ट टर्म के स्टेज वन से इसको निकाल के नौ जनवरी को, दस जनवरी को इसको जो है यहाँ पे लॉन्ग टर्म के एसएम के स्टेज वन में डाल दिया जाता है। अब जनवरी के बाद एक महीना ये रहता है और फिर दो फरवरी को ये जो है बाहर निकल आता है, क्योंकि एक दस जनवरी के बाद जो है वही मतलब कह लें कि बीस दिन के बाद ये जो है एक महीने मतलब बीस दिन के बाद वहीं बाहर आ जाता। अब इसके बाद जो है ये फिर से अब गया है, फिर से जो है इस लिस्ट में, ठीक है ना, सत्ताईस अगस्त 2024। अब इसका कब रिव्यू होगा, कब ये बाहर आ सकता है, एक अनुमानित डेट मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को। आ, ये सत्ताईस अगस्त को गया है तो मेरे हिसाब से इसका जो अनुमानित डेट जो रिव्यू का रहने वाला है वो चार सितंबर 2024 रहने वाला है। इस डेट को आप लोग लिख के रखिएगा, चार सितंबर। जरूरी नहीं है कि बाहर आएगा, लेकिन पहला जो होता है रिव्यू वो लगभग छठवें ट्रेडिंग सेशन होता है। तो छठवां ट्रेडिंग सेशन आप जोड़ के बताइएगा कि कौन सा है। सत्ताईस को गया है तो अट्ठाईस से काउंट होगा हम लोगों का, और अट्ठाईस से ही गया है ना, अट्ठाईस से काउंट होगा इसका हम लोग तो अट्ठाईस से काउंट करेंगे तो आज एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ तो छः अगस्त के आसपास, सॉरी चार सितंबर के आसपास ये एस एम के लिस्ट से बाहर आ सकता है, ऐसी संभावना है चार सितंबर, ठीक है ना। इसको देख लीजिएगा, इस दिन बाहर आ सकता है, और नहीं तो फिर जो है अगला रिव्यू पंद्रह दिन के बाद फिर से होगा, ठीक है ना, देख लीजिएगा। और ये जो गिरावट हो रही है वो ना हो इसी कारणवश से हो रही है, इसी वजह से हो रही है। अब सबसे एक और क्वेश्चन आएगा कि इससे दिक्कत क्या होता है, परेशानी क्या होता है। तो परेशानी फिलहाल में तो अभी इसका एक ही हुआ है, अभी और कुछ चेंज नहीं हुआ है। तीन दिक्कतें होती हैं एस एम लिस्ट में जाने में। सबसे पहला दिक्कत जो होता है वो मार्जिन का होता है। जो आप लोग इंट्राडे में देखते होंगे कि किसी सौ रुपये शेयर को, एक हज़ार रुपये वाले शेयर को आप दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, पाँच सौ रुपये ही दे के इंट्राडे में खरीद बेच लेते हैं। मतलब इंट्राडे ट्रेडिंग करने में मार्जिन मिलता है, उसमें दो गुना, तीन गुना, चार गुना का, तो वो मार्जिन खत्म हो जाता है, हंड्रेड परसेंट कर दिया जाता है। मतलब उस शेयर को चाहे डिलीवरी में आप खरीदो, चाहे जो है आप उसको इंट्राडे में खरीदो, आपको पैसा उतना ही देना पड़ेगा जितना उसका करेंट प्राइस ट्रेड करा है, तो डिस्काउंट नहीं मिलता है। एक चीज़ ये इसका हो चुका होगा। अब इसका मार्जिन जो है वो हंड्रेड परसेंट कर दिया गया होगा, ये चीज़ एक बढ़ गया होगा। इसी वजह से थोड़ा सा वॉल्यूम भी कम होता है, ठीक है ना, क्योंकि इंट्राडे में अब लोग कम वॉल्यूम ट्रेड करते हैं। दूसरी चीज़ होती है कि इनका जो है यहाँ पे इक्विटी ट्रेडिंग में जो है इंट्राडे ट्रेडिंग ही रोक दिया जाता है, लेकिन ये स्टेज वन में नहीं रोका जाता है, ये लॉन्ग टर्म के स्टेज फोर में जाता है शेयर, तब रोका जाता है, और वो कब जाएगा वो भी आगे मैं बताऊंगा। तो अभी इसका ये नहीं रुका है, मतलब केवल मार्जिन पे इसके जो इफेक्ट पड़ा है। तीसरी चीज़ होती है कि सर्किट लिमिट में भी बदलाव कर दिया जाता है, सर्किट लिमिट भी घटा दिया जाता है, लेकिन अभी सर्किट लिमिट भी ट्वेंटी परसेंट है सर्किट लिमिट, तो ना ही इसकी इंटर ट्रेडिंग रोकी गई है, ना ही इसका जो है सर्किट लिमिट चेंज हुआ। चेंज क्या हुआ है तो इसका मार्जिन को जो है बढ़ा के हंड्रेड परसेंट कर दिया गया। ये इससे दिक्कत देखने के लिए मिल रहा है। इससे वॉल्यूम थोड़ा कम ट्रेड होता है, थोड़ा सा लोग बचते हैं एस एम वाले शेयर को, बाय करने के लिए, क्योंकि वो चेतावनी वाला इंडिकेश इंडेक्स ही है कह लें या फिर सर्विलांस ही है। तो देख लीजिएगा, आगे भी कवर करूँगा। करना क्या है, करें क्या। अब एस एम लिस्ट में तो चलिए आपने डाल दिया, और मैं बोला भी था आप लोगों को, ये भी है भाई, कल ही बोला था कि खतरे का संकेत एस एम में शामिल होगा शॉर्ट टर्म एस एम स्टेज वन अट्ठाईस अगस्त से। देखिए ये मैं थंबनेल बना के कल प्रेडिक्शन करके बताया भी था कि कल से ये जो है एस एम लिस्ट में जा सकता है, तो फिर भी आप लोग नहीं माने थे। तो देखिए अनुभव रहता है, ठीक है ना। अब देखिए इसमें करना क्या है, तो ये एक मैं रेड लाइन ड्रॉ किया हूँ, इसको मैं फिर से बढ़ा देता हूँ बीस रुपये। बीस रुपये के नीचे जब तक ये नहीं जाता है और डेली कैंडल क्लोज नहीं करता है तब तक इसको हम लोगों को होल्ड करके रखना है और ख़रीदारी भी करना। आपको मैं बोला हूँ यहाँ पे आप ख़रीदारी भी करेंगे। अब बीस रुपये का स्टॉप लॉस तो बस वहीं अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस ही तो है, अस्सी रुपये का थोड़ा बहुत नीचे जाके क्लोज करेगा, इधर उधर लेने में मतलब एक डेढ़ रुपये का हम लोगों का स्टॉप लॉस बैठ जाएगा। तो भाई डेढ़ रुपये का एक रुपये का स्टॉप लॉस फॉलो करते हुए आप लोग इसमें जो है पच्चीस रुपये के टारगेट के लिए, मतलब चौबीस रुपये पच्चीस रुपये के टारगेट के लिए भी खरीदारी करते हो तो चार रुपया यहाँ से मिलने वाला है आप लोगों को सीधा एक रुपये के जगह पे चार रुपया, वन इस टू फोर के रेशियो में जो इसमें कह लें कि आ जाएगा इसका रिस्क टू रिवार्ड रेशियो। एक शेयर के बदले में, सॉरी एक रुपये के बदले में चार रुपये आपको मिलने वाला है, ठीक है ना। रिस्क टू रिवार्ड रेशियो जो ये हम लोग ड्रॉ करते हैं, ठीक है ना, ये बताता है कि कितने पे कितना मिलना हो। तो अभी ये रिस्क टू रिवार्ड रेशियो बता रहा है ढाई के आसपास का, कि मतलब एक रुपये की जगह पे हम लोग को ढाई मिलेगा, लेकिन मैं ये लाइन को नीचे ज़्यादा किया हूँ इस वजह से ये दिखा रहा है, ठीक है। नहीं तो आप सीधा समझिए ना कि बीस रुपये अस्सी पैसे पे ट्रेड करा, बीस रुपये के नीचे का हम लोग डेली कैंडल के क्लोजिंग के बेसिस पे स्टॉप लॉस ले लेंगे तो एक रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस आएगा, ठीक है ना। और वहीं पे टारगेट हम लोगों का जो बैठेगा वो साढ़े चौबीस रुपये बनेगा या फिर साढ़े छब्बीस रुपये भी बन सकता है। तो इस तरह से एक स्विंग ट्रेड बन, बन रहा है यहाँ पे एक दो हफ्ते के लिए, एक महीने के लिए आप चाहो तो खरीदारी कर सकते हैं, बहुत बढ़िया ट्रेड है, ठीक है ना। और दे भी देगा, ये भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो अगर आपको एक हज़ार रुपये का रिस्क लेना है तो सौ क्वान्टिटी, एक हज़ार क्वान्टिटी खरीदिए। अगर आपको पाँच हज़ार रिस्क लेना है तो पाँच हज़ार क्वान्टिटी खरीदिए। जितना आपको रिस्क लेना है जितने रुपये का, उतनी क्वान्टिटी खरीद के आप जो है इसमें स्टॉप लॉस फॉलो कर सकते हैं, बढ़िया है। तो देख लीजिएगा, वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, लाइक करिए।